MC Stan ने दिया करारा जवाब, लोग कह रहे थे बिग बॉस विनर के हकदार नहीं है स्टैन। सलमान, शाहरुख, अक्षय कुमार सबका टूटा रिकॉर्ड, इस मामले में नंबर वन है एमसी स्टैन। साउथ कोरिया की मशहूर पॉप बैंड बीटीएस का ये लड़का तोड़ेगा रिकॉर्ड, मिट्टी के चूल्हे पर मां बनाती थी खाना। एक वक्त था एमसी स्टैन के पास खाने को नहीं था खाना, आज अपनी जन्नत को सौंपेंगे घर और नौकर। जी हां, एमसी स्टैन जब तक बिग बॉस के घर में थे तब तक वो हर किसी के चहेते थे। खुद प्रियंका चाहर चौधरी तक उनकी तारीफ करती नजर आई। लेकिन जब से स्टैन ने बिग बॉस 16 जीत लिया तो उनकी जीत पर सवाल उठने लगे। को कंटेस्टेंट से लेकर आम जनता तक को एमसी स्टैन जीत के हकदार नहीं लगते। स्टैन शुरुआत के दो महीने बिग बॉस 16 में बेहद शांत रहे। वो बार बार घर जाने की जिद करते दिखे। ऐसे में लोगों को ये चीज खल रही थी कि जिसने शो में कुछ नहीं किया वो जीत गया। पर स्टैन के फैंस और वो लोग खुश हैं जिन्होंने स्टैन को गरीबी और झुग्गी से निकलकर दिलों पर राज करते हुए देखा। एमसी स्टैन पुणे के बस्ती एरिया में पले। उनका बचपन बहुत गरीबी में बीता। एक समय ऐसा भी था जब रातें सड़कों पर बीती और पेट भरने तक के पैसे नहीं होते थे। लेकिन आज एमसी स्टैन का अलग स्टारडम है। रैपर की दुनिया में नाम कमा रहे एमसी स्टैन अब बिग बॉस 16 जीतने के बाद घर घर मशहूर हो गए हैं। हम आपको इस रिपोर्ट में बताने जा रहे हैं बेहद गरीब परिवार का ये लड़का शाहरुख खान का कौन सा रिकॉर्ड तोड़ चुका है और भारत का इस मामले में पहला अभिनेता बन गया। सब कुछ आप इस रिपोर्ट में देखेंगे और कहेंगे अगर आपके अंदर प्रतिभा है तो आप पूरी दुनिया को अपने कदमों में झुका सकते हैं। बता दें कि बिग बॉस 16 शो जीतने पर एमसी स्टैन को एक चमचमाती कार के अलावा इकतीस लाख रुपए मिले। अब स्टैन का सपना है कि वो इन पैसों से अम्मी के लिए घर बनाए। दरअसल मुसलमानों के लिए ये मां के कदमों के नीचे जन्नत मानी जाती है। इस वजह से सबसे पहले ये लड़का अपनी जन्नत को रहने के लिए एक मकान देना चाहता है। तो चलिए बताते हैं शाहरुख खान का वो कौन सा रिकॉर्ड टूट गया। बिग बॉस 16 के विनर एमसी स्टैन ने एक बार फिर नया रिकॉर्ड तोड़ दिया। जी हाँ, बिग बॉस 16 की ट्रॉफी जीतने वाले एमसी स्टैन ने हाल ही में इंस्टाग्राम लाइव किया था। इस दौरान उनके साथ इतने सारे फैंस जुड़े कि ये अपने आप में एक बड़ा रिकॉर्ड बन चुका है। इस मामले में तो शाहरुख खान को भी पीछे छोड़ दिया है। वो साउथ कोरिया के मशहूर पॉप बैंड बीटीएस को टक्कर दे रहे हैं। इंस्टाग्राम पर अब तक का ये सबसे बड़ा रिकॉर्ड है जब पांच लाख से भी ज्यादा लोग उन्हें इंस्टाग्राम पर देख रहे थे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक एमसी स्टैन पहले भारतीय सेलेब बन गए हैं जिन्होंने ये रिकॉर्ड बनाया है जब इंस्टाग्राम लाइव पर सबसे ज्यादा लोग जुड़े। आइए बताते हैं कि इंस्टाग्राम लाइव पर एमसी स्टैन ने क्या कुछ कहा, कैसे फैंस ने उन्हें चीयर किया। एमसी स्टैन ने लाइव आकर सभी फैंस को शुक्रिया कहा। उन्होंने सभी को सलाम किया। स्टैन ने देश को शुक्रिया कहा और कहा कि इतना प्यार पाकर वो खुश हैं। एमसी ने इस दौरान अपने स्टूडियो की झलक दिखाई और कहा कि हाँ, वो कुछ काम कर रहे हैं, जल्द ही वो फैंस के लिए नया गाना लाने वाले हैं। एक फैन ने तो दावा किया कि बिग बॉस 16 के बाद प्रियंका से लेकर अब्दू तक लाइव आए, मगर इनके लाइव पर महज हजारों व्यूज थे। मगर एमसी स्टैन का जलवा ही अलग है। यूजर ने दावा किया कि प्रियंका चाहर चौधरी के लाइव पर अस्सी हजार, अर्चना गौतम के लाइव पर बाईस हजार, शालीन भनोट के लाइव पर बीस हजार, तो अब्दू रोजी के इंस्टाग्राम लाइव पर अट्ठाईस हजार यूजर्स थे। एमसी स्टैन वो सेलिब्रिटी बन गए जिन्होंने इंस्टाग्राम पर एक नया रिकॉर्ड बनाया है। स्टैन के लाइव पर हाईएस्ट यूजर्स ने उनका लाइव देखा। इन दर्शकों की संख्या पांच लाख इकतालीस हजार है। ये अब तक का सबसे बड़ा आंकड़ा है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक स्टैन ने शाहरुख खान का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया है। शाहरुख खान ने हाल ही में इंस्टाग्राम पर लाइव किया था, उस दौरान दो लाख पचपन हजार लोग उनसे जुड़े थे, मगर स्टैन के लाइव आने पर यह आंकड़ा एकदम दोगुना रहा। स्टैन के इस रिकॉर्ड को देखकर उनके फैंस फिर से खुशी से झूम उठे। एमसी स्टैन ने अपने लाइव वीडियो में अपने डायलॉग पेछाम बेबी, पी टाउन, शेमड़ी और रावस जैसे डायलॉग भी कहे। उन्होंने ये भी कहा कि बिग बॉस में एक वक्त ऐसा भी था जब वो उदास हो गए थे। उन्होंने कहा कि वो दिखावा नहीं कर पाते, अगर दुखी है तो दुखी हैं, खुश है तो खुश। उन्हें बिग बॉस से बहुत कुछ सीखने को मिला। सलमान खान से वो प्रेरित हैं। इतना ही नहीं, एमसी स्टैन को पाकिस्तान में भी फैंस का पूरा प्यार मिला। कमेंट बॉक्स में कुछ यूजर्स ऐसे थे जिन्होंने लिखा कि वो पाकिस्तान से हैं और वो एमसी को बहुत प्यार करते हैं। बिग बॉस कंटेस्टेंट ने इस दौरान अपना रैप भी किया। वहीं हेटर्स के लिए स्टैन ने कहा कि वो ऐसे लोगों को इग्नोर करते हैं। MC स्टैन पुणे के बस्ती एरिया में पले। उनका बचपन बहुत गरीबी में बीता। एक समय ऐसा भी था जब रातें सड़कों पर बीतती और पेट भरने तक के पैसे नहीं होते, लेकिन आज एमसी स्टैन का अलग स्टारडम है। एमसी स्टैन जब हाल ही में बिग बॉस में आए तो उन्होंने बताया कि वो बिग बॉस सोलह की प्राइज मनी का क्या करेंगे। स्टैन ने कहा, मैं अभी भी किराए के अपार्टमेंट में रहता हूं, इसलिए मैं अपनी अम्मी के लिए घर खरीदना चाहता हूं। मेरा मानना है कि उनके आशीर्वाद की वजह से ही ये शो मैं जीत पाया हूं। कुछ दिनों पहले एक निजी चैनल से बातचीत में एमसी स्टैन ने बताया था कि वो अपनी अम्मी और अब्बू के लिए बहुत कुछ करना चाहते हैं। उन्होंने कहा था, अम्मी अब्बू से इतना ज्यादा प्यार है कि शब्दों में बयां नहीं कर सकता। मैं उनके लिए कुछ भी करूंगा तो वो कम ही होगा। मैं बस इतना चाहता हूं कि मेरी मौत उनसे पहले हो, मैं उनसे पहले मरूं। एमसी स्टैन का असली नाम अल्ताफ तवड़ी है, लेकिन रैप की दुनिया में एंट्री करते वक्त उन्होंने अपना नाम बदलकर एमसी स्टैन कर लिया। स्टैन ने बारह साल की उम्र में कव्वाली गाकर करियर की शुरुआत की, लेकिन जब भाई ने रैप से रूबरू करवाया तो उनकी दिलचस्पी इसमें बढ़ गई। एमसी स्टैन का सपना है कि वो रैप और हिंदी मातृभाषा को दुनिया के कोने कोने तक ले जाएं। वहीं एमसी स्टैन ने हाल ही में उन लोगों को करारा जवाब दिया जिनका कहना है कि वो बिग बॉस सोलह जीतना डिजर्व नहीं करते। इंडियन एक्सप्रेस से बातचीत में स्टैन ने कहा, मुझे उन लोगों की सच में परवाह नहीं, मुझे फर्क नहीं पड़ता मामा, बल्कि मुझे ऐसे लोग बहुत पसंद आते हैं जिन्हें जलन होती है। यह इंसान का बहुत ही नेचुरल इमोशन है। आदमी को यह स्वीकार करने की जरूरत होती है कि यह उसके लिए नहीं बना था। ज्यादातर फैंस की तरह मैं भी अपनी जीत पर शॉक्ड हूं, लेकिन मैं मानता हूं कि मैं ये शो जीतना डिजर्व करता था।